Hello friends, welcome to NS classes. My name is Neetu. आज की क्लास में हम बात करेंगे डे थर्टी फोर, ठीक है। आप सबको पता है कि हम फोर्टी डेज crash course कर रहे हैं और उसके अंदर जो है हम थर्टी फोर डेज पर पहुंच चुके हैं। और आज की क्लास में हम बात करेंगे फीचर्स ऑफ ऊप्स, यानी कि सी प्लस प्लस के फीचर्स डिस्कस करेंगे और इसी के साथ जो आपका सी है वो सी प्लस प्लस जो है वो ख़त्म हो जाएगा। बाकी यहाँ पर जो स्टैटिक फंक्शन है, फ्रेंड फंक्शन है, वो जो है हम क्वेश्चंस के थ्रू, जैसे हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, वहाँ पर जो है मैं डिटेल में डिस्कस करवा दूंगी, ताकि आपको ये भी पता चल सके किस तरीके का क्वेश्चन आता है और कैसे जो है ये क्वेश्चंस को डील करना चाहिए, ठीक है। तो कुछ पॉइंट जो फोर्टी डेज crash course में रह गए हैं, कुछ टॉपिक जो फोर्टी डेज crash course में रह जाएंगे, वो हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। हाँ जी, तो देखो फीचर्स ऑफ ऊप्स, तो आपके जो है बहुत सारे फीचर्स हैं ऊप्स के, कौन कौन से हैं भाई? एनकैप्सुलेशन होता है, एब्स्ट्रैक्शन होता है, इनहेरिटेंस होता है, पॉलीमॉर्फिज्म होता है, कंस्ट्रक्टर होता है, बहुत सारे फीचर्स होते हैं। और इसी से जो है आपका क्या बनता है, इसी से आपकी जो सी प्लस प्लस है वो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बनती है। तो इन्हीं फीचर्स को आज हम डिटेल में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो देखो अब्स्ट्रैक्शन, एनकैप्सुलेशन, पॉलीमॉर्फिज्म, इनहेरिटेंस, इनको डिटेल में देख लेते हैं, ठीक है। अब देखो अब्स्ट्रैक्शन क्या कहता है। अब्स्ट्रैक्शन जो होता है वो क्या करता है, हाइड्स करता है implementation detail while just presenting the features to the outside world, ठीक है। ये क्या करता है, इंप्लीमेंटेशन डिटेल को हाइड करवाता है, just presenting the features of the outside world, ठीक है। प्रेजेंट करता है फीचर्स, मतलब जो भी आउटसाइड वर्ल्ड का जो भी फीचर्स हैं आउटसाइड वर्ल्ड से, जो मेन जो uh, इसकी इंप्लीमेंटेशन है उसको हिडन करेगा, जो सिर्फ असेंशियल पार्ट है उसको शो अप करेगा, ठीक है। ये होता है आपका अब्स्ट्रैक्शन का काम। इसकी एडवांटेज क्या होगी, कॉम्प्लेक्सिटी कोड को रिड्यूस करना। ऑब्वियसली जब आपको सिर्फ जो आपको असेंशियल जो ज़रूरी है सिर्फ वही इन्फॉर्मेशन दिखे और बाकी की जो है चीज़ें ना दिखे, तो आप लोगों के लिए कोड कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो कम हो जाएगी। डिटेल को हाइड करता है और एक्सपोजिंग सिर्फ असेंशियल पार्ट को क्या करेगा भाई, एक्सपोज करता है, दिखाता है। अब देखो इसके एग्जाम्पल क्या होंगे। एग्जाम्पल है डेटाबेस सिस्टम। डेटाबेस सिस्टम भी जो है वो क्या करता है, हाइड करता है detail of how data is store and created and maintained. ये क्या करता है कि किस तरीके से आप डेटा को स्टोर करवाते हो, किस तरीके से आप डेटा को हाइड करवाते हो, ये सारी चीज़ें जो है वो क्या रहती हैं भाई, हाइड रहती हैं। सिर्फ आपको ये पता रहता है कि मेरा डेटा कहाँ पर स्टोर है, मुझे कहाँ पर मिलेगा, लेकिन किस तरीके से उसने स्टोर किया है, किस तरीके से मैनेज किया है, ये चीज़ें मुझे नहीं पता। सिर्फ मुझे ये पता है कि मेरा डेटा कहाँ पर क्रिएट है, कहाँ पर मेंटेन है, ठीक है। तो ये होता है डेटा सिस्टम एब्स्ट्रैक्ट आर्ट, ठीक है। अब देखो अनकैप्सुलेशन क्या होता है। अनकैप्सुलेशन क्या होता है, डेटा की बाइंडिंग। अनकैप्सुलेशन में हम डेटा की बाइंडिंग करवाते हैं। यहाँ पर भी अनकैप्सुलेशन का जो मतलब होता है, यहाँ पर भी होता है हाइडिंग। जैसे एब्स्ट्रैक्शन का मतलब होता है हाइडिंग, अनकैप्सुलेशन में भी जो है इसका मतलब क्या होगा, डेटा की हाइडिंग करना और पर्पज ऑफ प्रोटेक्शन, ठीक है। इसकी जो डेटा की हाइडिंग करते हैं हम प्रोटेक्शन की वजह से जो है हम डेटा की क्या करवाते हैं भाई, हाइडिंग करवाते हैं। और यहाँ पर जो आप डेटा को राइट करते हो और फंक्शन को राइट करते हो, क्या करते हो, सिंगल यूनिट में करते हो, ठीक है। थोड़ा डिटेल में देखेंगे, ये भी देखेंगे अनकैप्सुलेशन एब्स्ट्रैक्शन में क्या डिफरेंस है, ताकि आपको समझ में आ सके कि दोनों में जो हाइडिंग है वो किस तरीके से डिफरेंट है, ठीक है।
तो देखो अगर अनकैप्सुलेशन या एब्स्ट्रैक्शन पे क्वेश्चन आ जाए तो देखो अनकैप्सुलेशन में डेटा की बाइंडिंग होती है, लेकिन डेटा हाइडिंग या डेटा एब्स्ट्रैक्शन में ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पर डेटा की बाइंडिंग होती है मेथड और वेरिएबल की, लेकिन इनटू सिंगल यूनिट, ठीक है। तो ये होता है आपका डेटा अनकैप्सुलेशन। अब देखो डिफरेंस बिटवीन क्लास और अनकैप्सुलेशन, क्लास और अनकैप्सुलेशन में क्या डिफरेंस होता है। क्लास हम देख चुके हैं लास्ट वीडियो में, मैं आपको जो है क्लास डिस्कस करवा चुकी हूँ, क्लास क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, ये सारी चीज़ें मैं आपको करवा चुकी हूँ। तो यहाँ पर देखो क्लास जो होता है एक वे होता है जहाँ पर आप डेटा को ऑर्गेनाइज करवाते हो, ठीक है। और अनकैप्सुलेशन एक डिज़ाइन होता है जहाँ पे आप डेटा की चॉइस करते हो। Encapsulation without classes is not possible, ठीक है। बिना क्लासेस के अनकैप्सुलेशन जो है वो पॉसिबल नहीं है। जैसे आपका ऑब्जेक्ट जो था वो बिना क्लास के पॉसिबल नहीं था, ऐसे ही अनकैप्सुलेशन जो है वो भी आपका जो है बिना क्लास के पॉसिबल नहीं है, ठीक है। Classes without encapsulation make class the same as the struct, ठीक है। तो क्लास जो है बिना अनकैप्सुलेशन के भी पॉसिबल है, ऐसा नहीं है कि बिना अनकैप्सुलेशन के आप क्लास नहीं बना सकते, बिल्कुल कर सकते हो, ठीक है। अब देखो अनकैप्सुलेशन जो होता है इसका एसेंशियली पार्ट होता है डेटा की हाइडिंग करना। Class is construct that can be initiated to create object in memory. The class will encapsulation public and private method, ठीक है। अनकैप्सुलेट कर सकते हैं वो अपने पब्लिक और प्राइवेट मेथड और प्रोटेक्टेड के थ्रू, ठीक है। To hide attribute that you don't want to allow public access to, ठीक है। तो हम अपने एट्रीब्यूट को हाइड भी कर सकते हैं अगर मुझे उसको पब्लिकली जो है असेस नहीं करवाना सबसे। तो finally an instance of class, instance of class क्या होता है भाई, आपका ऑब्जेक्ट होता है, will be created. The object will show and hide member. जो ऑब्जेक्ट होता है वो शो करता है और हाइड करता है मेंबर को based on the encapsulation set in the class, ठीक है। अब देखो अब्स्ट्रैक्शन और अनकैप्सुलेशन में क्या डिफरेंस है, ठीक है। अभी हमने क्लास और अनकैप्सुलेशन में देखा, अब देखो अब्स्ट्रैक्शन और अनकैप्सुलेशन में क्या डिफरेंस है। अब्स्ट्रैक्शन और अनकैप्सुलेशन जो होते हैं वो दोनों ही फीचर्स हैं किसके, एन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग, और दोनों ही इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं which allow you to uh, model re, uh, real world things into objects so that you can implement them in your program and code. Many beginners get confuse, मतलब बहुत सारे लोग जो है वो अब्स्ट्रैक्शन और अनकैप्सुलेशन में जो है कंफ्यूज हो जाते हैं, क्योंकि दोनों ही जो है वो सिमिलर लगती हैं और दोनों का जो काम है वो भी हमें ऐसा लगेगा कि सिमिलर ही है, क्योंकि दोनों ही डेटा को हाइड करवा रही हैं। If you ask someone what is abstraction, he will tell that OOPS it is an OOPS concept with focus on relevant information by by hiding unnecessary detail, ठीक है। अगर आप किसी से पूछो तो वो यही बताएगा अब्स्ट्रैक्शन के बारे में कि अब्स्ट्रैक्शन जो होता है एक उस पर फोकस करता है, रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन पे फोकस करेगा और बाकी जो अननेसेसरी डिटेल है उनको हाइड करेगा। And when you ask encapsulation, अगर आप अनकैप्सुलेशन के बारे में पूछो तो many will tell that it's, ये भी जो है आपका उप्स का कंसेप्ट है और इसमें भी आप क्या करवाते हो, हाइड करवाते हो डेटा को फ्रॉम the outside world, ठीक है।
The definition are not wrong uh, as both abstraction and encapsulation data uh, does uh, hide something but the key difference is on intent. ठीक है, लेकिन जो इनका डिफरेंस है मेन क्या है, एक तो प्रोटेक्शन के लिए यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, और एक यहाँ पर हम अनकैप्सुलेशन में डेटा की बाइंडिंग करवा रहे हैं इन सिंगल यूनिट, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ध्यान से समझना, अनकैप्सुलेशन जो होती है वो प्रॉब्लम होती है डिज़ाइन लेवल की। अनकैप्सुलेशन जो है वो डिज़ाइन लेवल पे होता है और अनकैप्सु सॉरी अब्स्ट्रक्शन जो है वो डिज़ाइन लेवल पे होता है और अनकैप्सुलेशन जो होता है वो इम्प्लीमेंटेशन लेवल पे होता है। अब्स्ट्रक्शन का जो मतलब होता है हाइड करना अनवांटेड डेटा फॉर रेलिवेंट, और अनकैप्सुलेशन का होता है mean hiding the data and data into single unit to protect the data from the outside world, ठीक है। Abstraction lets you focus what does what object does instead to how it is, ठीक है। और अनकैप्सुलेशन का मतलब होता है कि जो इसकी जो हाइडिंग डिटेल है इंटरनल और mechanism of how an object does something, ठीक है। अब्स्ट्रक्शन का जो लेआउट होगा, outer layout used in design, design के लिए यूज़ किया जाता है, और इसका जो है वो इनर लेआउट के लिए यूज़ होता है जो कि इंप्लीमेंटेशन के लिए यूज़ करते हैं। For example outer look of mobile phone, यहाँ पर आप एग्जाम्पल ले सकते हो, लाइक आपका जो मोबाइल फ़ोन हो गया, लाइक डिस्प्ले स्क्रीन हो गई, कीपैड बटन हो गए, ठीक है, फ़ोन में, ये सारे एग्जाम्पल है किसके, एब्स्ट्रैक्शन के। और एनकैप्सुलेशन की जो इनर इंप्लीमेंटेशन है मोबाइल फ़ोन की, जो भी आप इनरली जो इंप्लीमेंटेशन हो रही है फ़ोन्स के अंदर, वो आपका क्या है भाई, अनकैप्सुलेशन है। हाउ की keypad button and display screen are connect with each other with using circuit. तो समझ में आया कि दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, अब्स्ट्रक्शन क्या होगा और आपका अनकैप्सुलेशन क्या होगा, ठीक है। अनकैप्सुलेशन जो है आपके फ़ोन की जो बॉडी हो गई वो आपका अब्स्ट्रक्शन है, और जो आपके फ़ोन की जो इनर की जो इम्प्लीमेंटेशन हो गई वो आपका क्या है, अनकैप्सुलेशन है, ठीक है। क्लियर है भाई। अब आ जाओ आगे, पॉलीमॉर्फिज्म क्या होता है, ठीक है। पॉलीमॉर्फिज्म भी क्या है, इंपॉर्टेंट फीचर्स है। यहाँ पर देखो पॉली का मतलब होता है मैनी और मॉर्फिज्म का मतलब होता है फॉर्म्स, ठीक है। मैनी फॉर्म्स जो है यहाँ पर अप्लाई करना, इसका थोड़ा ध्यान से समझो। पॉलीमॉर्फिज्म मीन्स मैनी फॉर्म्स, और यहाँ पर we can define polymorphism as the ability to message displaying more than one form, ठीक है। आप एक मैसेज को जो है एक, एक से ज़्यादा टाइम जो है डिस्प्ले करवा रहे हो। अब कैसे, अब यहाँ पर अगर मैं रियल लाइफ का एग्जांपल लूँ तो देखो आप हो एक, आप क्या हो, एक पर्सन हो, एक एंटिटी हो, ये आप एक पर्सन हो, ठीक है, आप एक बंदे हो, ठीक है। आप अगर आप घर पे रह रहे हो, ठीक है, अगर आप एक बच्चा हो, मतलब आप कॉलेज स्टूडेंट हो, तो जब आप घर पे होगे तो आपके पेरेंट्स के साथ जो आपका बिहेवियर है, ठीक है, आपके पेरेंट्स के साथ जो आपका बिहेवियर है वो अलग है, क्योंकि आप वहाँ पर एक एज ए किड हो, ठीक है। जब आप कॉलेज में जाओगे, कॉलेज में क्या हो गया, आप एक स्टूडेंट हो गए, आपके जो है टीचर के साथ, मतलब आपका जो टीचर के साथ जो रिलेशन है वो डिफरेंट है, ठीक है। जब आप अपने फ्रेंड्स के साथ होते हो तो वहाँ पर आपका बिहेवियर जो है वो एक अलग है, ठीक है। जब आप घर पे आते हो, अगर आप ट्यूशन वगैरह पढ़ा रहे हो किसी बच्चे को या आप अदर एक काम कर रहे हो साथ के साथ, तो वहाँ पर जो है आप एज ए टीचर हो, मतलब आप खुद एक टीचर बन जाते हो। तो मतलब एक बंदा है, ये एक बंदा है, ठीक है, ये जो है एस नाम का एक बंदा है, और ये जो है हर जगह जो इसका रोल है, मतलब जहाँ पर ये एक आउटसाइड वर्ल्ड में गया तो जो इसने खुद को एक प्रेजेंट किया, हर खुद को जो आइडेंटिटी है वो अलग अलग रिप्रेजेंट की, मतलब अपने मम्मी पापा के साथ जो इसका बिहेवियर है वो अलग है।
अपने टीचर के साथ जो इसका बिहेवियर है वो अलग है, अपने फ्रेंड्स के साथ जब है तो इसका बिहेवियर अलग है, जब ये खुद एज ए टीचर है तो इसका बिहेवियर अलग है, जब ये बच्चों के साथ खेल रहा है तो इसका बिहेवियर अलग है, जब ये अपने बड़े भाई बहनों के साथ है तो बिहेवियर अलग है, जब छोटे भाई बहनों के साथ है तो बिहेवियर अलग है, ठीक है। तो मतलब एक एंटिटी, लेकिन जो इसका मूड है, मतलब जो इसकी फॉर्म्स है वो बहुत सारी है, ठीक है। तो ये जो है आप एग्जाम्पल ले सकते हो किसका, पॉलीमॉर्फिज्म का, ठीक है। तो पॉलीमॉर्फिज्म जो होता है वो कंसीडर होता है one of more important features of object oriented programming, ठीक है। अब देखो ये आपका पॉलीमॉर्फिज्म की टाइप ये होता है, दो टाइप्स का होता है, एक होता है कंपाइल टाइम और एक होता है रन टाइम। देखो जब आप प्रोग्राम को, जब आपने सी या सी प्लस प्लस में प्रोग्राम लिखते हो ना, तो पहले आप उस प्रोग्राम को कंपाइल करते हो, उसके बाद आप उस प्रोग्राम को रन करवाते हो, ठीक है। तो ऐसे ही पॉलीमॉर्फिज्म दो तरीके का हो गया, एक हो गया कंपाइल टाइम और एक हो गया आपका रन टाइम। कंपाइल टाइम के अगेन दो पार्ट्स हो गए, एक हो गया फंक्शन ओवरलोडिंग और एक हो गया आपका ऑपरेटर ओवरलोडिंग, ठीक है। और रन टाइम का हो गया वर्चुअल फंक्शन, ठीक है। अब ये क्या होते हैं इनको थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। तो ये दो दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। कंपाइल टाइम पॉलीमॉर्फिज्म क्या कहता है कि this type of polymorphism is achieved overloading और ऑपरेटर ओवरलोडिंग। तो दो पार्ट्स में इसको डिवाइड किया, एक तो फंक्शन ओवरलोडिंग होता है, एक होता है ऑपरेटर ओवरलोडिंग। यहाँ पर आप फंक्शन को ओवरलोड करवा रहे हो, यहाँ पर आप ऑपरेटर को ओवरलोड करवाते हो, ठीक है। किस तरीके से करवाते हैं वो देख लेते हैं। अब देखो फंक्शन ओवरलोडिंग क्या कहता है, फंक्शन ओवरलोडिंग क्या कहता है कि when are multiple function with the same name, जब आपके मल्टीपल फंक्शन जो होते हैं वो सेम नेम होते हैं तो वहाँ पर जब आप पैरामीटर को पास करवाते हो तो वहाँ पर आप डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर को क्या करवाओगे, पास करवाओगे। अगर आपका जो मल्टीपल फंक्शन है और सबका सब सबका जो नाम है वो सेम है तो तो आप उसमें जब पैरामीटर को पास ऑन करवाओगे ना तो डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर को पास करवाओगे, ठीक है। This function are said to be overloaded, तो इस टाइप के जो फंक्शन होंगे उसको आप ओवरलोडेड कहोगे। तो क्वेश्चन आ सकता है ओवरलोडेड क्या होता है और ओवरराइडिंग क्या होता है। ओवरलोडेड वो होगा जब सेम टाइप का फंक्शन हो और आर्ग्यूमेंट डिफरेंट हो तो वो आपका ओवरलोडेड होता है, ठीक है। Function can be overloaded by change in number of arguments, जब आपके आर्ग्यूमेंट चेंज होती रहे change in type of argument, तो आप उसको क्या बोलोगे, ओवरलोडिंग। अब देखो ऑपरेटर ओवरलोडिंग, ऑपरेटर ओवरलोडिंग क्या हो गया, यहाँ पर जैसे ध्यान से समझना, सी प्लस प्लस जो होता है ऑप्शन प्रोवाइड करता है ऑपरेटर को ओवरलोड करने का, ठीक है। For example we can make plus, मैंने क्या किया, एक प्लस का ऑपरेटर बनाया, string class to concatenate two string, ठीक है। स्ट्रिंग की क्लास है, एक क्लास है स्ट्रिंग की, ठीक है। वहाँ पर आप क्या करवा रहे हो, कॉन्केनेट करवा रहे हो दो स्ट्रिंग को, ठीक है। We know that this is addition operator, आप सबको पता है कि ये क्या है, जमा का निशान है। इससे आप क्या करवा सकते हो, दो जो ऑपरेंट होते हैं उसको आप जमा करवा सकते हो, ठीक है। जैसे मेरे पास दो वैल्यू है, इंटीजर वैल्यू है दस और पंद्रह, अगर मेरे पास ये है तो मैंने इसको क्या किया, अगर आप इसको इंटीजर वैल्यू लेते हो, अगर आपने इसको इंटीजर वैल्यू ली, ठीक है, अगर आपने इसको इंटीजर वैल्यू ली तो जैसे आपने ए लिया दस और बी लिया पंद्रह, आप इन दोनों को ऐड करवा रहे हो तो आपका जो आंसर होगा वो पच्चीस होगा, ठीक है। अगर आप एक स्ट्रिंग ले रहे हो और वहाँ पर आप दो करेक्टर यूज़ कर रहे हो सी सी और ए, ठीक है, तो यहाँ पर आपके क्या हो जाएंगे, ये दोनों अक्षर क्या हो जाएंगे, कॉन्केनेट हो जाएंगे अगर आप प्लस का साइन यूज़ कर रहे हो तो, ठीक है। लेकिन फंक्शन एक ही था, एक ऑपरेटर था आपका, मतलब प्लस ऑपरेटर था, लेकिन दोनों जगह जो इसका क्या है भाई, अलग अलग रोल है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ऑपरेटर ओवरलोडिंग। क्लियर है भाई।
अब देखो रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म क्या होता है। रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म कहता है कि this type of polymorphism is achieve function overriding, ठीक है, मतलब ओवरराइडिंग होता है। ओवरलोडिंग आपने समझ लिया, ओवरलोडिंग क्या होगा ये, और रन टाइम पॉलीमॉर्फिज्म क्या करता है, ओवरराइड करना, ठीक है। यहाँ पर क्या कहता है कि in other hand derived class has a definition of one member function of the base class. जो ड्राइव क्लास होती है उसकी जो डेफिनेशन होती है member function of base class that base function is said to be overridden. तो बेस फंक्शन को आप क्या कहोगे भाई, ओवर रिडन हो गया, ठीक है। मतलब आर्ग्यूमेंट भी सेम हो तो वो फंक्शन आपका क्या हो जाएगा भाई, ओवर राइड हो जाएगा। वर्चुअल फंक्शन क्या होता है कि जब member function that you accept to redefined in derived class when you refer to derived class object using a pointer और reference to the base class, ठीक है। अगर आप पॉइंटर या रेफरेंस दे रहे हो बेस, बेस क्लास को, you can call a virtual function for, for that object and execute the derived class version in the function, ठीक है। तो इस टाइप के फंक्शन को आप क्या कहोगे, वर्चुअल फंक्शन कहेंगे। तो क्लियर है भाई, ओवरराइडिंग क्या होगा, वर्चुअल फंक्शन क्या होगा और ओवरलोडिंग क्या होगा। अब हम बात कर लेते हैं अपने इनहेरिटेंस को। इनहेरिटेंस जो होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है फीचर्स है आपका किसका, सी प्लस प्लस का, ठीक है। तो सी प्लस प्लस का काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर्स है। अब इसमें क्या करवाते हैं वो देखो, Mechanism of deriving a new class for an existing class, the capability of a class to derive properties and characteristics from another class is called inheritance. यहाँ पर क्या हो रहा है कि मतलब एक ही क्लास की जो प्रॉपर्टीज़ हैं हम उनको क्या करते हैं, इनहेरिट करते हैं। मतलब यहाँ पर रीयूजेबिलिटी होती है कोड की। इनहेरिटेंस में क्या होती है, कोड, कोड की रीयूजेबिलिटी होती है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फीचर्स है आपका ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का, ठीक है। अगर क्वेश्चन में आए कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का जो है फीचर्स क्या होता है, तो आपको एक मेन जो आंसर होगा, चार ऑप्शन कोई भी गिवन हो, लेकिन आपको मेन आंसर यही होगा कि यहाँ पर हम कोड की रीयूजेबिलिटी करवाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी दो तरीके की क्लास हो जाती है, एक होती है सब क्लास और एक होती है सुपर क्लास, ठीक है। तो जो सब क्लास होती है उसको आप चाइल्ड क्लास भी कहते हो और सुपर क्लास को आप क्या कहोगे, पेरेंट क्लास या सुपर क्लास या बेस क्लास भी कहेंगे, और सब क्लास को आप ड्राइव क्लास भी कहोगे या फिर चाइल्ड क्लास कहोगे या फिर सब क्लास कहोगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि इनहेरिट हो रही properties another class is called sub और या ड्राइव क्लास, ठीक है। और सुपर क्लास में क्या हो रहा है कि प्रॉपर्टीज इनहेरिट हो रही है for sub class is called base और सुपर क्लास। अब ध्यान से समझो कि हम इनहेरिटेंस को यूज़ ही क्यों कर रहे हैं, ध्यान से समझना इस कंसेप्ट को, थोड़ा सा ध्यान लगाओगे फटाफट समझ आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम इनहेरिटेंस को क्यों यूज़ कर रहे हैं अभी, सपोज करो आपने एक ग्रुप लिया व्हीकल नाम का, ठीक है, आपने एक ग्रुप लिया व्हीकल नाम का, तो व्हीकल जो है, व्हीकल आपका क्या होता है, व्हीकल आपका बस भी हो सकता है, गाड़ी भी हो सकती है, कोई कार भी हो सकती है, कोई ट्रक भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। व्हीकल में क्या आ सकता है, साइकिल भी आ सकती है, कुछ भी आ सकता है व्हीकल में, ठीक है। तो व्हीकल में हमने यहाँ पर तीन क्लास ली है, एक ली मैंने बस, एक ली मैंने कार और एक ली मैंने ट्रक, ठीक है। तो इसके जो मेथड्स होंगे, इसके जो मेथड्स होंगे, जैसे फ्यूल की, फ्यूल की अमाउंट कितनी होगी, हर एक की जो कैपेसिटी है फ्यूल की, हर एक की जो तेल की जो कैपेसिटी है वो अलग अलग होगी, ठीक है। एक किलोमीटर में कोई कितने तेल में जाती है, एक किलोमीटर में दूसरे में कितने में जाती है, क्योंकि हर एक का साइज़ अलग है, हर एक का काम अलग है, ठीक है। कैपेसिटी अलग अलग होगी, भाई कार छोटी सी होती है जिसमें तीन चार बंदे जा सकते हैं, बस की जो है बहुत बड़ी होगी, मतलब एज कंपेयर टू ट्रक जो है उनसे भी ज़्यादा है, क्योंकि वो तो सामानों को इधर से उधर लाने के लिए यूज़ किया जाता है, तो हर एक की कैपेसिटी अलग है।
अप्लाई ब्रेक, ब्रेक लगाने का भी अलग है, लेकिन जो मेथड्स हैं वो तीनों के सेम ही तो हैं भाई, तीनों चीज़ें सेम चीज़ तो यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखो, if we, if we create the class, अगर मैं क्लास को क्रिएट करवा रही हूँ अवॉइडिंग इनहेरिटेंस, अगर मैं इनहेरिटेंस को यूज़ नहीं कर रही, मैंने इनहेरिटेंस को अवॉइड करवा दिया और मैंने क्लास को क्रिएट करवाया, तो मुझे जो है जैसे मैं बस लिख रही हूँ तो मुझे बस के तीनों फीचर्स यूज़ करने पड़ेंगे, तीनों मेथड्स लिखने पड़ेंगे, ठीक है। फिर मैं कार कर रही हूँ तो फिर मुझे तीनों मेथड लिखने पड़ेंगे, मतलब कोड तो एक ही है ना, कोड तो एक ही है, लेकिन तीनों बार जो है मैं इस कोड को बार बार रिपीट करवा रही हूँ, तीनों कोड, तीनों कोड मतलब जो ये मेरा मेथड है, तीनों मेथड्स को मैं बार बार रिपीट करवा रही हूँ, ठीक है। तो रिपीटेशन हो रही है, मेरा टाइम लग रहा है, मेरा टाइम वेस्ट हो रहा है, मेरी कॉपी भर रही है, ठीक है। तो अगर मैं इनहेरिटेंस को यूज़ नहीं कर रही तो ये तीनों जो क्लासेस हैं आपको बार बार लिखनी पड़ेंगी, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, जैसे ही आपने क्या किया, आपके तीन कोड बनाए, क्लास बस के लिए, क्लास कार के लिए और क्लास ट्रक के लिए, तो तीनों के लिए जो है आपने बार बार कोड लिखा। यहाँ से क्या हो गया, आपकी कोड की रिडंडेंसी हो गई, क्योंकि चीज़ें तो सेम थी ना, बस अमाउंट अलग अलग होगी, वो तो आगे जाके हम अलग से डिफाइन कर देंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर तो सेम है, तो डेटा की रिडंडेंसी हुई, डेटा की डुप्लीकेसी हुई, एरर होने के चांसेस है, क्योंकि जब एक बार आपका डेटा बार बार एक ही चीज़ रिपीट करने लग जाए तो वहाँ पर जो है एरर आने के चांसेस हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपका जो डेटा है, मतलब जो डुप्लीकेसी है डेटा की, वो बार बार क्या आ रही है, बार बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो इस वजह से हम क्या करते हैं, ताकि इस तरीके की प्रॉब्लम ना आए, तो छोटा सा एग्जांपल है भाई, लेकिन कंप्यूटर में तो बहुत बड़ी बड़ी कितनी क्या पता कितनी बार कोड रिपीट हो जाए तो फिर उससे तो बहुत सारी प्रॉब्लम आ जाएंगी, ठीक है। तो इस टाइप की प्रॉब्लम हमें बार बार ना लिखना पड़े, मतलब तीनों के फंक्शन बार बार ना लिखना पड़े, तो इसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं भाई, इनहेरिटेंस का कंसेप्ट यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं, इनहेरिटेंस का कंसेप्ट। क्लियर है भाई क्यों यूज़ करते हैं। अब आ जाओ, to avoid this type of situation inheritance is used, मतलब कि इस टाइप की सिचुएशन आए, इससे बेटर है कि हम इनहेरिटेंस को यूज़ करें। If we create a class, अगर मैंने एक व्हीकल नाम की क्लास क्रिएट की, यहाँ पे मैंने अलग अलग क्लास क्रिएट की, यहाँ पर मैंने एक क्लास क्रिएट कर दी व्हीकल नाम की, और यहाँ पर जो है मैंने तीनों फंक्शन लिख दिए, मतलब व्हीकल के अंदर मैंने तीनों फंक्शन लिख दिए और इनहेरिट करवा दिया बाद में क्लासेस से, तो then we simply avoid the duplication of data. तो मैं जो है सिंपली जो है अवॉइड करवा सकती हूँ डेटा की डुप्लीकेसी, ठीक है। Look at the below diagram in which the three classes are inherited from the vehicle class. अब देखो ये आपकी क्लास है व्हीकल नाम की, और यहाँ पर जो है आपने तीनों इसके अंदर क्लास के अंदर ही लिख दिया, और फिर आपकी क्लास बस, क्लास कार और ये क्लास तक, तो ये आपकी जो है फिर इनहेरिटेंस आ जाएगा, ये आपकी पेरेंट क्लास हो जाएगी, और ये आपकी तीनों जो है वो क्या हो जाएंगी भाई, चाइल्ड क्लास हो जाएंगी, या इसको आप सब क्लास भी कह सकते हो, ठीक है। तो समझ में आया पेरेंट क्लास क्या होगी और सब क्लास क्या होंगी, ठीक है। अब देखो मेथड ऑफ इनहेरिटेंस, मेथड क्या है इनहेरिटेंस के, एक होता है पब्लिक मोड, एक होता है प्रोटेक्टेड और एक होता है प्राइवेट, ठीक है। सबको पता है प्राइवेट जो मेंबर होते हैं वो किसी और को असेस नहीं कर सकते, पब्लिक जो है कोई भी असेस कर सकता है, प्रोटेक्टेड जो है कुछ बंदे ही असेस कर सकते हैं। तो पब्लिक अगर, अगर मैं सब क्लास को पब्लिक ड्राइव करती हूँ तो public base class, then the public member of the base class will become the public in the derived class. तो जो पेरेंट क्लास के जो पब्लिक होंगे वो भी जो किसके लिए बन जाएंगे, ड्राइव क्लास के लिए पब्लिक बन जाएंगे। Protected member of the base class will become protected in the derived class. तो प्रोटेक्टेड मोड क्या होगा, अगर हम ड्राइव, अगर हम जो अपनी ड्राइव क्लास होती है सब क्लास, उसमें अगर हम प्रोटेक्टेड बेस क्लास लेते हैं तो वो जो पब्लिक मेंबर होंगे, पब्लिक मेंबर और प्रोटेक्टेड मेंबर होंगे वो बेस क्लास के जो है वो प्रोटेक्टेड इन ड्राइव क्लास, मतलब जो ड्राइव क्लास है यानी कि जो आपकी चाइल्ड क्लास है, ठीक है, तो उसके वो क्या बन जाएंगे, प्रोटेक्टेड बन जाएंगे, ठीक है। ऐसे ही प्राइवेट मोड क्या होता है, प्राइवेट मोड अगर सब क्लास अगर हमारी प्राइवेट है from a private base class, then the both public member and protected member of the base class क्या बन जाएंगे, प्राइवेट बन जाएंगे ड्राइव क्लास के लिए, ठीक है। अब देखो इंपॉर्टेंट है भाई, ये तीन जो है बेसिक होते हैं, public, protected and private. Private को तो कोई भी असेस नहीं कर सकता, पब्लिक को जो है पब्लिकली हम असेस कर सकते हैं, प्रोटेक्टेड और प्राइवेट, ठीक है। पब्लिक को हम पब्लिक भी कर सकते हैं, प्रोटेक्टेड भी कर सकते हैं और प्राइवेट भी हो सकते हैं। पब-, प्रोटेक्टेड आपके प्रोटेक्टेड ही रहेंगे, प्रोटेक्टेड और प्राइवेट में आए प्राइवेट बन जाएंगे, ठीक है। लेकिन प्राइवेट वाले जो है पब्लिक वाले असेस नहीं कर सकते, प्रोटेक्टेड वाले भी असेस नहीं कर सकते और प्राइवेट वाले भी असेस नहीं कर सकते, ठीक है। तो कुछ लोगों के लिए सिर्फ असेसेबल होते हैं, base class member access specifier, ठीक है। अब देखो टाइप्स ऑफ इनहेरिटेंस इंपॉर्टेंट है अभी टाइप्स ऑफ इनहेरिटेंस, क्योंकि यहाँ से जो है एग्जाम में कई बार क्वेश्चन आया है टाइप ऑफ इनहेरिटेंस से, तो आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन सी टाइप्स होती हैं और तीनों जो है हर टाइप्स का काम क्या होता है। तो एक होता है आपका सिंगल लेवल इनहेरिटेंस, एक होता है आपका मल्टीपल इनहेरिटेंस, एक होता है मल्टी लेवल, एक होता है हायरार्किकल और एक होता है आपका हाइब्रिड। तो टोटल पांच टाइप के इनहेरिटेंस फंक्शन होते हैं। तो पांचों का क्या काम होता है और किस तरीके से होता है वो हम थोड़ा देख लेते हैं। अब देखो सिंगल लेवल इनहेरिटेंस क्या कहता है। सिंगल लेवल इनहेरिटेंस में क्या होता है, क्लास होती है जो कि इनहेरिट की जाती है from only one class. One sub class is inherited by one base class, ठीक है। तो यहाँ पर सब क्लास जो है आपकी एक होगी और जो इनहेरिट हो रही होगी एक बेस क्लास है, ठीक है। मतलब आपकी एक यहाँ पर पेरेंट क्लास है और एक आपकी यहाँ पर चाइल्ड क्लास है। चाइल्ड क्लास भी एक होगी और पेरेंट क्लास भी एक होगी, ठीक है। यानी कि बेस क्लास भी एक है और डिराइव्ड क्लास भी एक है। तो ये आपका होगा सिंगल लेवल इनहेरिटेंस। अब देखो मल्टीपल इनहेरिटेंस क्या कहता है। मल्टीपल इनहेरिटेंस में जो है आपकी पेरेंट क्लास तो बहुत सारी होंगी और चाइल्ड क्लास आपकी एक होती है, यानी कि एक डिराइव्ड क्लास होगी और नंबर ऑफ आपकी बेस क्लास होंगी, वो आपका क्या होगा भाई, मल्टीपल इनहेरिटेंस, ठीक है। मल्टी लेवल क्या कहते हैं, मल्टी लेवल में जो है आपका एक क्लास से दूसरी क्लास जो है ड्राइव की जाती है, ठीक है। अब जैसे ये देखो क्लास ए मैंने यहाँ पर बुलाई, ठीक है, क्लास ए ये है, फिर क्लास ए से ड्राइव क्लास आपकी क्लास बी हो गई, फिर क्लास बी से ड्राइव क्लास जो है आपकी क्लास सी हो गई। तो ये आपका क्या हो जाएगा, मल्टी लेवल, मतलब एक लेवल में जो है आपका इनहेरिटेंस हो रहा है। तो यहाँ पर देखो क्लास सी बनी तो ये आपकी बेस क्लास हो गई, फिर इसने ड्राइव किया किसको, क्लास बी को, फिर क्लास बी ने ड्राइव किया क्लास ए को, तो ये जो है आपकी ड्राइव क्लास। अब ये ड्राइव क्लास इस ये जो क्लास बी है वो इसके लिए क्या बन गई, बेस क्लास, लेकिन ये इसके लिए क्या है भाई, ड्राइव क्लास है। तो इस तरीके से जो है ये मल्टी लेवल इनहेरिटेंस होता है। अब देखो हायरार्किकल इनहेरिटेंस, हायरार्किकल इनहेरिटेंस में क्या होता है कि टाइप ऑफ इनहेरिटेंस है जहाँ पर more than one sub class, मतलब आपकी जो सब क्लास है वो एक से ज़्यादा होंगी, इनहेरिटेंस बाय सिंगल, मतलब बेस क्लास एक होगी लेकिन सब क्लास ज़्यादा होंगे, यानी कि एक पेरेंट क्लास है और सब क्लास आपकी क्या है भाई, नंबर ऑफ चाइल्ड क्लास है, ठीक है। ये आपका क्या होगा, हायरार्किकल। तो यहाँ पर देखो आप एक ट्री की फॉर्म में है, तो यहाँ पर आपकी पेरेंट क्लास क्या है, पेरेंट क्लास तो आपकी एक ही है, अब इसकी ये दो चाइल्ड क्लास बन गई, अब इन दो चाइल्ड की ये चाइल्ड क्लास बन गई, तो मतलब नंबर ऑफ चाइल्ड क्लास है लेकिन पेरेंट क्लास आपकी एक ही है, मतलब एक बेस क्लास है और नंबर ऑफ आपकी ड्राइव क्लास है, तो वो आपका हायरार्किकल होगा, ठीक है। हमारी लास्ट वाली टाइप है, लास्ट वाली टाइप है आपकी हाइब्रिड या वर्चुअल इनहेरिटेंस। तो ये क्या कहता है कि आपका hybrid inheritance is implemented by combining more than one type of inheritance, मतलब जो आपका इनहेरिटेंस है उसकी दो से ज़्यादा टाइप जो है मिलकर आपका क्या बनाती है, हाइब्रिड इनहेरिटेंस बनाती है। तो यहाँ पर एग्जांपल देखो, combining hierarchical inheritance multiple inheritance, ठीक है। अब जो है यहाँ पर एग्जांपल जो मैंने लिया है वहाँ पर आपकी दो क्लास को कंबाइन किया है, कौन कौन से, एक तो हायरार्किकल इनहेरिटेंस को कंबाइन किया और एक आपका मल्टीपल को, कैसे किया है वो देखो। हायरार्किकल में क्या होता है, हायरार्किकल कहता है कि आपकी एक बेस क्लास होगी, तो ये आपकी एक बेस क्लास है, ठीक है, और उसकी क्या है, नंबर ऑफ चाइल्ड क्लास है, तो ये आपकी नंबर ऑफ क्या है, चाइल्ड क्लास है, ठीक है, ये आपकी चाइल्ड क्लास है, तो ये आपका क्या बन गया, हायरार्किकल बन गया। अब यहाँ पर देखो, और आपका मल्टीपल क्या कहता है कि एक आपके पास चाइल्ड क्लास होगी और उसके पास क्या होंगी, दो, दो या दो से ज़्यादा जो है पेरेंट क्लास होंगी, ठीक है, एक चाइल्ड क्लास है उसकी जो है एक से ज़्यादा बेस क्लास है, तो वो आपका होता है मल्टीपल। तो यहाँ पर दो जो है दो टाइप्स को मिलाकर मैंने क्या बनाया, एक हाइब्रिड बनाया। तो हाइब्रिड और वर्चुअल क्या बनता है, दो क्लासेस को मिलकर बनता है। तो इसी के साथ जो है आपका इनहेरिटेंस का टॉपिक होता है ख़त्म। अब हम देख लेते हैं passing argument to a function, कि फंक्शन में जो है हम आर्ग्यूमेंट को कैसे पास ऑन करवाते हैं, क्योंकि दो तरीके से हम वैल्यू को पास करवा सकते हैं, एक कॉल बाय वैल्यू होता है, एक होता है आपका कॉल बाय रेफरेंस। और इंपॉर्टेंट है दोनों ही, क्योंकि एग्जाम में पूछ ले, पूछ लेता है कि कॉल बाय वैल्यू क्या होगी या कॉल बाय रेफरेंस क्या होगा, ठीक है। तो डिटेल में देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखो आप दो तरीके से आर्ग्यूमेंट को पास करवा सकते हो, एक तो वैल्यू को पास करवाओगे, एक करवाओगे एड्रेस को पास। तो कॉल बाय वैल्यू में आपकी पास होती है वैल्यू, और call by reference, sorry call by value में पास होगी वैल्यू, और कॉल बाय रेफरेंस में आपका पास होता है एड्रेस, ठीक है। क्या होते हैं वो देख लेते हैं। कॉल बाय वैल्यू क्या होगी भाई, कॉल वाली कॉल बाय वैल्यू में आप method copies the value of an argument into the formal parameters of the function, ठीक है। देखो कॉल बाय वैल्यू में क्या होता है कि जब आप वैल्यूज़ को पास ऑन करवाते हो तो इसकी जो ओरिजिनल वैल्यू होती है ना उसके ऊपर कोई अफेक्ट नहीं पड़ता, उसकी कॉपी जो है दूसरी जगह बन जाती है, और जिसकी वजह से है जो है हमें मेमोरी ज़्यादा यूज़ करनी पड़ती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो there change not parameter of the main function do not affect the argument, जो इसकी मेन फंक्शन के जो आर्ग्यूमेंट्स हैं उसके अंदर कोई अफेक्ट नहीं पड़ेगा। This parameter passing method value of actual parameter are copy to the function formal parameter. तो फॉर्मल पैरामीटर की क्या बन जाएगी, कॉपी बन जाएगी, इसकी वजह से यहाँ पर मेमोरी जो है वो ज़्यादा लगती है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो एडवांटेज क्या होंगी भाई, तो the method does not change and original value so it is preserving the data, ठीक है। तो मेथड जो है वो चेंज नहीं हो रहा, ओरिजिनल वैल्यू जो है वो चेंज नहीं हो रही, तो डेटा जो है वो आपका प्रिजर्व है, स्टोर है, ठीक है।
तो when function is called, अगर फंक्शन को कॉल करता है तो never affect the actual content, जब कोई फंक्शन कॉल करता है तो उसके जो एक्चुअल कंटेंट है उसके ऊपर कोई भी अफेक्ट नहीं पड़ता। Value of actual, uh, argument passed to the formal argument, so any change made in the formal arguments does not affect the real case. मतलब अगर मैं फॉर्मल आर्गुमेंट में कुछ भी चेंज कर रही हूँ तो जो आपके रियल आर्ग्यूमेंट है, एक्चुअल आर्ग्यूमेंट है, उसके ऊपर कोई भी चेंज नहीं होगा, ठीक है। अब देखो डिसएडवांटेज क्या होगी, अगर किसी की एडवांटेज है तो उसकी भाई डिसएडवांटेज भी होंगी। तो यहाँ पर कह रहा है कि अगर मैं एक्चुअल पैरामीटर को पास करवा रही हूँ, मॉडिफाई करवा रही हूँ, तो जो argument, corresponding argument variables, in this matter argument must be variable. तो आर्ग्यूमेंट जो है वो आपके मस्ट क्या होने चाहिए, मस्ट बी वेरिएबल होने चाहिए। You can not directly change in variable in a function body. आप जो है डायरेक्ट जो है फंक्शन उसके अंदर जो है उसके वेरिएबल को चेंज नहीं कर सकते। Some time argument can be complex expression, कुछ टाइम जो है आर्ग्यूमेंट जो होती है वो आपकी कॉम्प्लेक्स भी हो सकती हैं। और यहाँ पर जो है दो कॉपी क्रिएट हो जाती है, जैसे कि मैंने कहा कि दो कॉपी यहाँ पर क्रिएट हो जाती है और इसकी वजह से जो है आपको मेमोरी जो है एफिशिएंट नहीं रहती, मेमोरी आपको ज़्यादा चाहिए, ठीक है। अब देखो कॉल बाई रेफरेंस क्या होता है। कॉल बाई रेफरेंस में आप वैल्यू को पास ना करके क्या पास कर रहे हो भी, एड्रेस को पास कर रहे हो। तो कॉल बाई वैल्यू में जो method copy the address of an argument into the formal parameters, in this method the address is use to assess the actual argument used in the function call. यहाँ पर जो है ये एक्चुअल में जो, अ, इसके, अ, आर्ग्यूमेंट है, मतलब जो एक्चुअल में जो वैल्यूज़ हैं उसके, उसके फंक्शन कॉल के थ्रू हम उसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है। It mean that change made in the parameter alter the passing argument. Argument को पास करके आप इसकी वैल्यू में चेंज कर सकते हो। In this method memory allocation is the same as the actual parameter. यहाँ पर जो मेमोरी है वो आपकी सेम यूज होगी, यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा मेमोरी की जरूरत नहीं है जैसे आपको कॉल बाई वैल्यू में रह रही थी, क्योंकि वहाँ पर आपकी कॉपी क्रिएट हो रही थी, यहाँ पर जो है आपकी सेम ही है, ठीक है। अब देखो all the operation in the, uh, function are performed on the value stored at the address of the actual parameter and the modified value is stored at the same address. Advantage क्या होंगी भाई, function can change the value of the argument will quite useful, ठीक है। और यहाँ पर जो है, अ, कोई डुप्लीकेट नहीं होता आपके डेटा का, holding only one value which help the save memory space. तो मेमोरी स्पेस को सेव करने के लिए यहाँ पर ये यूज़ होता है, वहाँ पर भी उसकी डिसएडवांटेज थी, ठीक है। अब देखो, अ, in this method there is no copy of the argument made. यहाँ पर जो है कोई भी कॉपी आपकी मेड नहीं होती आर्ग्यूमेंट की, therefore it is, uh, processed very fast, इसलिए जो इसका प्रोसेस है वो बहुत फास्ट है। Help you avoid change done by mistake. A person reading the code never know that value can be modified in the function, ठीक है। अब देखो डिसएडवांटेज क्या होंगी भाई, अगर इसकी एडवांटेज है तो ऑब्वियसली इसकी भी डिसएडवांटेज होंगी। क्या होंगी, स्ट्रॉन्ग नो नल गारंटी, ठीक है। A function taking in reference need to make sure that the input is not null. यहाँ पर जो है आपको गारंटी देनी पड़ेगी कि जो वैल्यू है वो नॉट नल हो, नहीं होगी। Therefore null check need not be made. Passing by reference make the function not pure theoretically. और life time guarantee is a big issue. यहाँ पर जो है आप लाइफ टाइम गारंटी नहीं दे सकते, बहुत बड़ा इशू हो जाएगा। This is specially dangerous when working with lambdas and multi threaded program. तो यहाँ पर जो है, अ, तो प्रॉब्लम आती है किसके लिए, जब आप लैम्डाज या मल्टी थ्रेडेड प्रोग्राम के साथ जब काम करते हो, ठीक है।
तो अब यहाँ पर थोड़ा डिफरेंस देख लो कॉल बाय वैल्यू और कॉल बाय रेफरेंस के बीच में। तो कॉल बाय वैल्यू जो होती है, calling a function when you pass value, जब आप वैल्यू को पास करवाते हो तो वेरिएबल की क्या हो जाती है, कॉपी क्रिएट हो जाती है, उसको आप कॉल बाय वैल्यू कहोगे। और जब आप फंक्शन को कॉल करते हो तो प्रोग्राम में instead of copy the value of variable the address of the variable is used, तो एड्रेस वहाँ पर यूज़ किया जाता है, इसको आप कॉल बाय रेफरेंस यूज कहोगे। इसमें जो है आप copy of variable is pass, यहाँ पर जो है कॉपी पास की जाती है वेरिएबल को और यहाँ पर जो है वेरिएबल खुद पास किया जाता है, ठीक है। अफेक्ट क्या होगा, change made in copy of variable never modify the value of variable outside the function, मतलब जो फंक्शन के आउटसाइड में है उसके अंदर कोई चेंज नहीं होता, यहाँ पर जो है वैल्यू में चेंज हो जाता है, इफेक्ट होता है। यहाँ पर alteration of value does not allow you to make any change in the actual variable, यहाँ पर एक्चुअल वेरिएबल में जो अल्ट्रेशन है, चेंज है, वो अलाउ नहीं है, लेकिन यहाँ पर हम एक्चुअल वैल्यू में क्या कर देते हैं, चेंज कर देते हैं जब फंक्शन कॉल करते हैं तो। Passing of variable, value of variables are passed using a straight forward method, straight forward method है, लेकिन यहाँ पर जो required to the store the address of variable, ठीक है। ओरिजिनल वैल्यू नॉट मॉडिफाइड, यहाँ पर जो ओरिजिनल वैल्यू मॉडिफाई नहीं होती लेकिन यहाँ पर हो जाती हैं। Actual and formal argument will be created in different memory location, यहाँ पर जो एक्चुअल और फॉर्मल आर्ग्यूमेंट है वो डिफरेंट डिफरेंट मेमोरी पे जो है लोकेशन पे जो है क्रिएट होते हैं, लेकिन यहाँ पर सेम मेमोरी पर होते हैं, ठीक है। एक्चुअल में जो है रिमेन सेफ होता है, they can not be modified accidentally, यहाँ पर जो है मॉडिफाई एक्सीडेंटली नहीं होते तो ये थोड़े सेफ रहते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पर they are not safe. You need to handle argument operation carefully, तो इनको हैंडल करने की जरूरत है क्योंकि ओरिजिनल वैल्यू में चेंज हो जाएगा तो आपको हर चीज़ अच्छे से करने की जरूरत है, ठीक है, अदरवाइज आप वैल्यू मिस कर दोगे तो फिर आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो इसी के साथ जो है हमारा आज की होती है क्लास खत्म। आई होप आपने आज की क्लास को काफ़ी इंजॉय किया होगा, काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, मिला होगा। अगर नहीं, अगर मिला है तो प्लीज़ चैनल को एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना तो बनता है, ठीक है। तो फिर मिलेंगे ऐसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.